Hello student, I am leelam chandrakar from department of zoology. आज का हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है activation energy. इस लेक्चर में हम देखेंगे कि एंजाइम की activation energy क्या है। तो activation energy क्या होती है, इसको हम एक, एक एग्जांपल से समझते हैं, ठीक है। सपोज पेट्रोल है, तो पेट्रोल को बर्न करने के लिए चिंगारी की ज़रूरत पड़ती है, आपको आग की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे ही आप चिंगारी पेट्रोल में डालोगे तो पेट्रोल जो है वो बर्न होना शुरू हो जाएगा, कंबसन स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो पेट्रोल की वो कंबसन स्टार्ट करने के लिए आपने जो चिंगारी प्रोवाइड की है वो चिंगारी फॉर्म ऑफ एनर्जी है और उसे activation energy कहेंगे, ठीक है, पेट्रोल के लिए। तो जो हमारे बॉडी के अंदर जो एंजाइम है वो उसके activation energy को कम करते हैं, ठीक है। अब activation energy हमारी बॉडी में जो एंजाइम है उसे कम करेंगे तो हमारी बॉडी उस एनर्जी को जल्दी प्रोवाइड कर पाएगी, ठीक है। अब वो एनर्जी जल्दी प्रोवाइड हो जाएगी तो chemical reaction automatically speed up हो जाएगी, जल्दी परफॉर्म होगा, ठीक है। तो एंजाइम किसी भी गिवन रिएक्शन की activation energy को कम करता है। अब जब activation energy लो होगी तो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल इतनी एनर्जी एब्जॉर्ब कर लेंगे, मतलब कि जल्दी वो एनर्जी एब्जॉर्ब कर लेंगे और ट्रांजिशन स्टेट में चले जाएँगे, ठीक है। अब ये ट्रांजिशन स्टेट क्या होती है, तो जब मॉलिक्यूल इतनी एनर्जी एब्जॉर्ब कर लेंगे कि अब उसके बॉन्ड ब्रेक होके नए बॉन्ड बन सकते हैं, और ये जो कंडीशन होते हैं रिएक्टेंट की उसे अनस्टेबल कंडीशन कहते हैं, ठीक है। और ये जो अनस्टेबल कंडीशन होती है उन्हें ट्रांजिशन स्टेट कहा जाता है। तो इसे हम डायग्रामेटिकली देखते हैं। तो यहाँ पे ये सबस्ट्रेट रखा है, ठीक है, और इसे प्रोडक्ट में कन्वर्ट होना है। यहाँ एनर्जी, ये है एनर्जी, ठीक है, और ये है टाइम। अब मान लो इस सबस्ट्रेट को ऊपर जाना है इधर, ठीक है, तो हर सबस्ट्रेट को थोड़ी एनर्जी गेन करनी पड़ेगी ऊपर जाने के लिए, क्योंकि सबस्ट्रेट आपस में टकराते हैं जिससे कुछ बॉन्ड टूटते हैं, ठीक है। इसके लिए इसे एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है, इसे ही activation energy कहते हैं। सो सबस्ट्रेट को पहले कुछ ना कुछ एनर्जी चाहिए ही ऊपर जाने के लिए, तो यहाँ तक ले जाने के लिए जो एनर्जी चाहिए उसे activation energy कहते हैं, ठीक है। अब जब ये सबस्ट्रेट ऊपर पहुँच जाएगा, ऊपर पहुँच जाता है और यहाँ पे ये कुछ, अ, अनस्टेबल कंपाउंड बनाता है, इन्हें ट्रांजिशन स्टेट कहा जाता है, ठीक है। तो ये एक अनस्टेबल स्टेट है, फिर यहाँ से आगे रिएक्शन स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है।
अब देखते हैं एंजाइम कैसे रोल प्ले करता है activation energy में। तो यहाँ पे हमारे पास ग्राफ है, ठीक है, ये ये एनर्जी है और यहाँ पे प्रोग्रेस ऑफ रिएक्शन हो रहा है, ठीक है। तो हमारे पास रिएक्टेंट है ये, ठीक है, यह सबस्ट्रेट है। रिएक्टेंट होगा तभी प्रोडक्ट बनेगा, तभी रिएक्शन स्टार्ट होगा, ठीक है। तो ए प्लस बी हमारे पास रिएक्टेंट है। ये ऊपर वाला जो दिख रहा है यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, ये activation energy है विदाउट एंजाइम, ठीक है। ये बहुत हाई activation energy है, यानी एंजाइम के बगैर भी रिएक्शन स्टार्ट हो सकते हैं, लेकिन एनर्जी ज़्यादा ज़्यादा चाहिए होगी उसके लिए, ठीक है। अब देखते हैं एंजाइम का रोल क्या है। सपोज रिएक्टेंट के साथ एंजाइम जाकर के अटैच हो चुका है, ठीक है। अब एंजाइम की अटैच होने के कारण से इस रिएक्शन की activation energy जो है वो बहुत कम हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये है activation energy with with enzyme, ठीक है। और ये कितनी लोअर हो चुकी है, यही काम है एंजाइम का। ये क्या करता है, ये activation energy को कम करता है, इसकी वजह से इतनी एनर्जी इसको प्रोवाइड होगा। तो यहाँ से ही रिएक्शन स्टार्ट होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से आगे आपको डाउन फॉल भी नज़र आ रहा होगा, ठीक है। तो ये overall of energy released during chemical reaction, फिर यहाँ से यहाँ पे आपको प्रोडक्ट मिल जाएगा सी प्लस डी, ठीक है, मतलब कि सबस्ट्रेट जो है वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो जिस रिएक्शन की जितनी ज़्यादा activation energy है वो उतना ही स्लो होगा, उतना ही उसे बाहर से एनर्जी लेना होगा, ठीक है। तो अगर इसकी activation energy कम कर दी जाए तो रिएक्शन जो है वो फास्ट हो जाएगा। एंजाइम यही काम करता है, activation energy को कम कर देता है, जिससे रिएक्शन जो है वो फास्ट हो जाती है, ठीक है। अब देखते हैं फैक्टर इफेक्टिंग एंजाइम एक्टिविटी को। फैक्टर इफेक्टिंग एंजाइम एक्टिविटी का मतलब है ऐसे कौन से फैक्टर हैं, ऐसी कौन सी कंडीशन है जो एंजाइम की एक्टिविटी पर असर करती है, ठीक है, यानी एंजाइम की एक्टिविटी को कम या फिर ज़्यादा करती है। तो इसमें फर्स्ट फैक्टर है टेम्परेचर, ठीक है। एक स्पेसिफिक पॉइंट तक जब आप टेम्परेचर को इंक्रीज़ करोगे तो एंजाइमेटिक रिएक्शन इंक्रीज होगी, क्योंकि जो सबस्ट्रेट है वो टेम्परेचर इंक्रीज़ करने की वजह से ज़्यादा स्पीड के साथ मोर फ्रिक्वेंटली मूव करेंगे, ठीक है, और ज़्यादा संख्या में एंजाइम के साथ जाकर अटैच करेंगे।
अटैच होंगे तो एंजाइमेटिक एक्टिविटी जो है वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगी। लेकिन उससे ज़्यादा जब आप टेम्परेचर इंक्रीज करोगे एंजाइमेटिक एक्टिविटी तो एंजाइमेटिक एक्टिविटी जो है वो स्टॉप हो जाएगी या कम हो जाएगी। ऐसा क्यों होगा? जब हम टेम्परेचर ज़्यादा इंक्रीज करेंगे तो एंजाइम जो है वो प्रोटीन एंजाइम जो है वो प्रोटीन से मिलकर बना होता है। तो प्रोटीन की ये नेचर है कि स्पेसिफिक टेम्परेचर से जब टेम्परेचर इंक्रीज करेगा स्पेसिफिक रेंज से तो एंजाइम जो है वो डीनेचर होना शुरू हो जाएगी, ठीक है। और जब प्रोटीन डीनेचर होगी तो उनका फंक्शन लॉस हो जाएगा और एंजाइम काम करना छोड़ देगा, ठीक है। इसलिए एंजाइम की एक्टिविटी डिक्रीज हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो वो जो स्पेसिफिक पॉइंट है जहाँ पे जाकर एंजाइम बेस्ट फंक्शन परफॉर्म करते हैं उन्हें ऑप्टिमम टेम्परेचर कहा जाता है, ठीक है। और वो रेंज है thirty five to forty degree centigrade in human. Human के अंदर थर्टी फाइव से फोर्टी डिग्री टेम्परेचर में एंजाइम जो है वो बेस्ट फंक्शन करता है। तो एंजाइम के लिए एक पर्टिकुलर टेम्परेचर है जो उसका बेस्ट टेम्परेचर है, इसे ऑप्टिमम टेम्परेचर कहते हैं और ये हर एंजाइम का अलग होगा, ठीक है। अगर इससे कम लोगे तो भी एंजाइम एक्टिविटी कम हो जाएगा और अगर उससे ज़्यादा लोगे तो भी एंजाइम एक्टिविटी जो है वो कम हो जाएगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए आप फ्रिज में सब्जी रखते हो ताकि बैक्टीरिया के सारे एंजाइम जो है वो इनएक्टिव हो जाए। अगर ज़रूरत से ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ा दोगे तो डीनेचर होगा, ठीक है। एंजाइम का टर्सरी स्ट्रक्चर जो है वो टूट जाता है। इसके अलावा आप जब एंजाइम को इतना पका दोगे तो भी जो एंजाइम है वो इनएक्टिव हो जाएगा, ठीक है, टोटली ख़राब हो जाएगा। उसके बाद सेकेंड फैक्टर है पीएच। जैसे कि टेम्परेचर ऑप्टिमम रेंज का होता है, इसी तरीके से पीएच की भी एक स्पेसिफिक रेंज होती है स्पेसिफिक एंजाइम के लिए, ठीक है, जहाँ पर एंजाइम जो है वो बेस्ट फंक्शन करता है। ऑप्टिमम पीएच यानी कि बेस्ट पीएच रेंज जो है हमारी बॉडी के जो एंजाइम्स हैं उनके लिए है सिक्स टू एट, जो न्यूट्रल के करीब है लगभग, ठीक है। लेकिन कुछ एंजाइम ऐसे हैं जो डिफरेंट पीएच रेंज में अच्छे से फंक्शन करती है, ठीक है। हर एक एंजाइम का अपना अलग पीएच होता है, अगर उससे कम पीएच दोगे तो एक्टिविटी गिर जाएगी, ठीक है। और अगर पीएच बढ़ाओगे तो एक्टिविटी बढ़ जाएगी और इससे इस पीएच से फिर आगे करोगे, फिर आगे और बढ़ाओगे तो फिर एक्टिविटी फिर से गिर जाएगी, ठीक है।
अब देखते हैं इसके थर्ड फैक्टर को, जो है एंजाइम कंसंट्रेशन। जैसे ही हम एंजाइम की कंसंट्रेशन को इंक्रीज करेंगे तो रेट ऑफ रिएक्शन इंक्रीज होगा, क्योंकि एंजाइम ज़्यादा होंगे तो सबस्ट्रेट ज़्यादा संख्या में उस एंजाइम के साथ जाकर अटैच होंगे, ठीक है। एक स्पेसिफिक कंसंट्रेशन तक रिएक्शन इंक्रीज होती जाएगी, लेकिन जब एंजाइम कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा हो जाएगी तो रिएक्शन जो है वो स्टॉप हो जाएगी। क्यों होगा ऐसा? क्योंकि सबस्ट्रेट जो है वो कम पड़ जाएंगे, सारे एंजाइम के साथ सबस्ट्रेट अटैच हो जाएंगे। अब आप एंजाइम इंक्रीज करते जाओगे तो सबस्ट्रेट ही नहीं है, ठीक है, तो रिएक्शन वैसे ही इंक्रीज होगा, मतलब कि रिएक्शन जो है वो इंक्रीज नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद फोर्थ फैक्टर है सबस्ट्रेट कॉन्सेंट्रेशन। सबस्ट्रेट क्या होते हैं? ये ऐसे रिएक्टेंट होते हैं जो प्रोडक्ट में कन्वर्ट होता है। ये एंजाइम कंसंट्रेशन की तरह ही है, जैसे जैसे आप सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन इंक्रीज करोगे एंजाइमेटिक एक्टिविटी इंक्रीज होती जाएगी, रेट ऑफ रिएक्शन ज़्यादा होता जाएगा, ठीक है। क्योंकि सबस्ट्रेट ज़्यादा होगा तो सारे एंजाइम के साथ जाकर अटैच होना शुरू हो जाएगा, तो rate of reaction speed up हो जाएगा। लेकिन जब कंसंट्रेशन ऑफ सबस्ट्रेट बहुत हाई हो जाएगी तो एंजाइम जो है वो ख़त्म हो जाएंगे, यानी सारी सबस्ट्रेट एंजाइम के साथ जाकर अटैच हो जाएंगे और एंजाइम नहीं बचेंगे जिसके साथ जाकर सबस्ट्रेट ऐड हो सके, तो रेट ऑफ रिएक्शन एक कांस्टेंट रेंज में चला जाएगा। जब तक दूसरे सबस्ट्रेट प्रोडक्ट में कन्वर्ट नहीं हो जाते तब तक नए सबस्ट्रेट जो है वो अटैच नहीं हो पाएंगे, ठीक है।